नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का गवर्मेंट एजुकेशन में मेरे नाम है जिते इंदर आप सभी का स्वागत करता हूं तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पूर होने वाला है और इसमें हम सामाने विग्यान के टॉप 100 इंपोर कम से कम इस वीडियो को आपको दोसे तीन बार देखना है है और इसके बाद एक और पार तो तो उसमें हम 50 questions cover कर लेंगे तो 100 questions जो है हम cover करने वाले हैं तो चलिए हम start करते हैं देखिए first question की तरह move करते हैं तो पहला question है कि इन में से कौन सा केवल आवासी प्रतिवम बनाता है ओके आवासी प्रतिवम की बात की गई है यहाँ पर तो इसका अंसर हो जाएगा उत्तल दरपन उत्तल दरपन जो है वो जिसे हम convex mirror कहते हैं तो यह है परदे के पीछे छोटा सीधा और आवासी प्रतिवम बनाता है एक बार मैं आपको और बता दूँ परदे के पीछे छोटा सीधा आवासी प्रतिवम बनाता है तो इसका यूज हम जैसे गाड़ी में हम यूज करते हैं गाड़ी के जो पीछे की जो बायकारी होती है पीछे से जो गाड़ी आ रही होते हो तो उनको देखने के लिए हम इसका यूज करते हैं उत्तल दरपन का sodium परावर तक में इसका साल तो यह आपको याद रखना है तो हम बाकी हम कौन के मिरर के बारे में हम बात कर लेते हैं कौन के मिरर जो है वह कैसा बनाता है उल्टा वा स्थिविक बनाता है चैसे कि हम डाड़ी बनाने वाले कांच में यूज करते हैं जो नाई रहते हैं है वाले यूज करते हैं और सोलर कुकर में हम इसका यूज करते हैं अप्तलतरपन का डॉक्टर जो है वो इसी का यूज करते हैं क्योंकि यह जो है वो कैसा उल्टा बात की जाए तो बाड़ी चीजें को यूज करते हैं तो यह सभी आपको याद रखना है नेक्स है यहाँ पर वे जीव जिनके केंद्रक जनमें केंद्रक तता जिली परिबद कोई सिकाए अनुपस्तित होती है कहलाते हैं तो न्यूकलिस और यह डोनों यह चीजह किसमें अनुपस्तित रहती है यह रहती है और यहाँ जिली और रहती है किसमें माइट्रोंटिया भी न्यूकलिस भी पाए जाता है ओके और बात करें तो जैसे गौलगी और राइड वौ पाये जाते हैं जो जंटु वह प्लांट हुए तो इन सबी में जो हÎ वह यूक segment तो यह सबी चीज़े आपको याद रखना है ठीक है तो चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला है यहां पर देखिए का आगला है कि आप आपके पीछे आपके पास दो कीले हैं एक ती छड़े वाली है दूसरी पहुंद्रे छड़े वाली है और अधि आप दोनों पर समान लगाती हैं तो कील जो है वो सबसे पहले कुंश सेगी तो बहुत ही आशान सा है आप सुई ले लीजिए पतली सी सुई आती है वो ले लिजए और एक कील ले लिजे मौटी सी अपने हाथ में चुबा कि देखिए इस समानवल से तो जाहर सी वात है जो पतली वाली सी होगी रेशम जो कीट रहते हैं जिससे हम जो है वो रेशम निकालते हैं तो इसकी बात की जाए तो इसको जो है वो सेरी कल्चर कहा जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा ए ऑप्षन सेरी कल चर कहा जाता जो कीट रहते हैं वह लारवा के तुरू जो है रिस्ञा का नर्माद करते हैं तो याद रखना पितुर की बात करें तो यह आप जैसलों किया जाता है तो अभी तक मैंने बताया था कि ल राल्वा द्वारा निकालते हैं और सिल्क वह उतपादन होता है उसके बाद जहां कि उसे गरम पादपने में मर जाते हैं और तो यह यह ऌड़ता है EU सहयं बहीं पांदप को मैं संचरण होता है तो जुन प्लांट रहते हैं आपने देखा होगा प्लांट रहते हैं तो जो जल है अब पेड़ तो नीचे है मालो यह पेड़ है अब इसकी जड़ें है जो नीचे है यह और यहाँ पर यह पत्तियां लगी हुई है तो इनको पत्तियों को जड़ों से कौन पहुंचाता है तो यह पॉलाता है जाइलम हो के इसका अंसर क्या हो जाएगा जल मॉट और यह तो आपको आसा नी होगी याद खने डिक है चली अगला में देखते हैं यहांपर कौन सा जीव मृस ऑलवा पर जीवित रहता है तो मौरस अलवा पर जीवत रहता है तो यह रहता है जो बात की जाए तो जो रेसम के कीड़े रहते हैं जो कीट रहते हैं बो जो है वो मौरस अलवा पर जीवत रहते हैं मौरस अलवा ना मिले तो आपको मैल वैरी भी मिल सकता है तो यह दोनों ही वर्ड आपको याद रखना तो इसका अंसर हो जाएगा नियोप्रेण होता है आपको नैच्रल रवर की बात की जाए तो यह भी आपको याद रखना है जो नैच्रल रवर से से बहुत सारे product बनाए जाते हैं जैसे कि जूते के sal हो ते हैं तो यह सभी जो है इसी तो कुछ आपने देखा हुगा कुछ इस तरीके से क्या निकले बाते हैं काटे निकले रहते हैं क्योंकि रेगस्तान में नंगा पानी जो है वो पूरी तरह से पानी उपस्ताथ नहीं रहता है यान पत्ते होते हैं जो कि कांटे का रूफ ले लेते हैं तो इस कंसर क्या हो जाएगा लीफ यानि पत्ते तो बी ओपिशन जू है याद रखना है इस सभी को अगला कुशन है यहापर पैरिस्कोप यह एक यंत्र है और जो इसका उपयॉक करता है तो यहाँ पर दर्पन दियो तो सबसे पहले निए अब को बता दूं कि पैरिस्कोप होटा क्या है ? पैरिस्कोप कुछ इस तरीके से मालयो ये पाइब है ही ये पाइब है और यहाँ पर डौन थरफ़ आप देख सकते हो हाँ पर एक दरपन लगा रहता है तो इससे क्या है आप यहां पर जो है वो सम्मरीन हुई, जो मरीन होती है नही कि पतापको मैं पढ़ रहा है, कि यहां से मालो अंनर है और पेरिस्कोप से आप बहर की चीज़े क्या हो सकते हो जैसे कि आप कमरे के अंदर अगराक्त शयुक्त है बहुत है तो आप बाहर की चीज़ें देख नए कि कि बाहर को रहा एंदर आप से और आपको कोई नहीं देख पाईगा तो पैरिस्कोब होता है उसमें hopeless पेपर जो मार सबस्क्राइब नहीं जा सकता है तो मानब दोरा जो है वो पताया जा सकता है तो इसका अंसर जाएगा सी ऑफशन छो है मुश्लिफ यह होते हैं जो मानब के अंदर यह नहीं ही रहती है तो याद रखना है अल्ब हेस्ट है सुरज की उसमा हम तक इस प्रकार के द्वारा पहुंचती है अब सुरज यहां पर प्रित्वी यहां पर हमारे पास किस तरीके से उसकी जो हो यूद मांच रही ठीक है heat कैसे पहुंच रही है तो वो क्या radiation के माद्यम से हमारे पास पहुंच तो रिडियाशन के माद्यम से जो है वो यह हमारे पास पहुंच दिया और आपको पता हो तो solar जो system है उसका केंदर जो है वो Sun है यानि सूरद ठीक है जिसमें क्या होता है nuclear fission होता है यानि नाब की सल्यन जिसमें क्या होता है वो हाइड्रोजन तो मिलके नहीं जो है वो हीलियम का निर्माड करते हैं और अगर आपसे पुछ लिए नाब की बिखंडन होता है वो आटम बं में होता है तो ये दोनों ही चीज़ आपको या रखना है इस्टार हुए सन हुआ तो इन सभ इस हमें यहां है पलोता है बहुत जल्दी से जंग लगा जाती उसमें जो बायू रहती है तो इसी से बचाने के लिए जो हो जिंक कूटिंग के जाती है लोह पर इसका शार होईगा इसे सरच्षन से और जंग लगनी से बचाने से तो इसका अंसर हो जाएगा शी ऑप्षन अगला कुश्चन है जब मृदा में बालू के बड़े कड़ों कचादा उनुपात रहता है तो इसे कहते हैं तो जो मृदा रहती है अगर उसमें सेंड है सॉयल में अगर सेंड है तो वह क्या होती है सेंडी सॉयल कहलती है उसको तो इसका अंसर हो जाएगा बलूवा बलू मृदा और सबसे उपजाओ जो मृत्ती रहती है वो दो मृत्ती रहती है तो यह भियात रखना है नेक्स है यहां पर विशिष्ट सूप्च में जीवों का बर्धन करके बनाई गई एक दवा आये जो अलग-लग रोपों का उपजार करें तो उसे हम एंटिवायोटेक कहते हैं तो एंटिवायोटेक जो है वो इसका अंसर हो जाएगा डियो ऑप्शन एंटिवायोटेक जो सहसीजवी संबंद है तो लाइकेंग जो रहता है वो सहवाल हुए और फंगी यानि कवख हुए तो इनके बीच जो है सहसीजवी होता है तो आपने देखा होगा बरसात के दिवाए जो पुपूदी लग जाती है पीड़ों पर जो है वो एलगाई जम जाती है सहवाल हुए तो उसी के जो है वीच सहसीजवी संबंद होता है लाइकेंग का तो इसका अंसर हो जाएगा यह ऑप्शन नेक्स है यहाँ पर खमीर में अवा यह भी शुशन के प्रणाम से बने उत्पाद है तो खमीर जो एनरोविक यानि जो ऑक्सिजन की उपस्तिति में जो है व एस्ट की वह ऑक्सिजन उपस्तित नहीं रहता है वहां पर तो वहां पर क्या बनता यह पूछा गया है तो उसमें जो बनता है वह बाती है तो वह अपस्तित में बनाई जातі है पन्नी से पैकर गरगत होगे तो उसकी देखना उसमें खटास आ जाता है तो वह क्या है वह एक इस तरह की होता है और जो की ऑक्सिजन की पस्तिती में नहीं रहता है अगला खुशन है यहां पर बहुत करिया जिसे लोही की रोड के गरम सरे से ठंडे सरे तक फूसमा जो है वह अंतरन होती है अब यहां पर तो मालो बर्नर लखाए तो यहां से आग जल रही है तो दीर दीर करके आप देखोगे पूरे लोहे में जो है वह गरम हो जाएगा यह कैसे हो जाता है यह होता है तो सबस्क्राइब को यह उसक्तान से दूसरी इंदर पहुंचाता है जिसकी बजहे से तो पूरह बात कर चागे हैं जो कि किस्ते होता है सूर से पाक्तियार्ज पीच में पॉंचा है कर देयुश नहीं के लिए किया जाता है ऐसे जैवे घटक कहलाते हैं देखो यहाँ पर कुश्चन जो है वो आपको घुमा के पूचा गया है कई लोग जो है वो इसका कहलाएंगे हर भी साइड लगा देंगे यानि साक नासी और अगर आप कुश्चन धोड़ा ध्यान से पड़ोगी कबक और बैक्टिरिया जैसे जीवों का पृयोग खरफद्वार को नस्ट करने के लिए किया जाता है ऐसे जैवे घटक कहलाते हैं तो वेक्टिर्या हो गये और जो कभक हो गये ऐसे जीव होते हैं तो उनको जो हो हम बाइयो डिवी बाइवाइडिसाइड तो इसका अंसर हो है जो खर्पतबार रहते हैं जो प्लांट हुए जैसे कि जैसे कुछ है जो बतुआ हुआ हुआ तो यह गाओं के लोग जानते होंगे क्योंकि गाओं वहेंसों के लिए जो है वह इसे खलाए जाता है बतुआ जो लूशन हुआ तो यह सब जो है वह एक खतवरवार की स्रेड़ी में आते हैं तो इन्हें भी आपको जात रखना है तो उसमें जो नश्च करने के लिए वह आर्वी साइट का यूज़ करते हैं अगर नेक्स कुशन है यापर धौनी की प्रवलता निर्वन नहीं करती है तो निर्वन नहीं क है कोशन ऐसा पूछ ले जाता है कि जब आप तीवी कि आवाज बॉल्यम बढ़ाती हो तो उसमें क्या बढ़ता है और जो हम बाते करते हैं तो इसमें जो है वो 60 के करीब हमारी यूनिट रहती है बात कंदी का जो रहता है और अगर आपसे 120 डेसिवल जो रहती है तो वो हमारे कानों के लिए बहुत ही हांपोर्ड होती है याद रखना है साउंड के लिए मीडियम की अबसकता होती है निरवात में न मेंसे चांद पर क्याता है और और सकते हैं निर्वात है नहीं हो सकती है तो याद रखना है अगला कोशन है पी प्रितिविंग जो है वह संपरित किया जाता है उन्हें तो रियल इमेज haião हो है वो रियल बनाता है कौन के याद रखना है कौन बैक्स जो रहता है वह आवाशी इमेज पनाती है अगला कुशन है यहाँ पर कि पानी के ग्लास में रखा एक चमच पानी के फ्रश्ट पर मुड़ा हुआ देता है इसका कारण क्या है तो आप ने देखा हुआ कि ग्लास है यहाँ से करण आएगी जो प्रकास आएगा वह अबलंब की ओर जुक जाएगा तो बिरल से सगन माध्यम में जो जाता है वह अबलंब की ओर जुक जाता है वह पर देखायी है, पर वह एक्चली उपर नहीं रहती है, आप उसमें निआ जहना बादोगे, तो आपका निशाना पड़े गई नहीं, क्योंकि वह आपाशी जुआ है, वहाँ फ्रकास चीजी अई प्रकासल्च की आपकर यहीं, बता देता हूं आपको जैसे कि प्रिकास का प्रावरतन क्या होता है तो का प्रिकास का प्रावरतन और प्रावरतन माद्यम से ब्रेल माद्यम में जाता है और आपतन कौन का मान जो रहता है वो करांते कौन से अधिक होता है तो जो हीरे का चमकना होता है वो पूरांते परावतन होता है क्योंकि अब मानलो कोई हीरा है तो उसी में जो है वो सगन माद्यम है तो उसमें कहीं कहीं आपने देखा होगे कि रेगिस्तान में जो पानी से भरा हुआ देखता है तो अब गरिमें गर्मियों में जब आप सड़क पे जा रहे हो ना तो आपको दूर देखो एक पर पानी भरता हुआ है तो यह आपको याद रखना है ठीक है अगला कूशन है यहांपर खाद बस्तियों जैसे अनाज और दालों को सामने दे सूरी के प्रकास में सुखा कर सररचित किया जाता है इस विद्य को क्या कहते हैं तो भाई खाद हुगा अब खुद हो गए खाद को छोड़ो खुद कड़े हो जाओ घाम में तो क्या हो जाएगा आपको डियाइडरिशन हो रहा है तो बस यहीं चीज़े आप समझ लो तो इसका अंसर क्या हो जाएगा तो खाद दे जो अनाज हुए दालों को सुकाते हैं सुरू के प्रकास में तो पानी निकालते हैं उससे बास को जन हो जाता है उसका अगला कुशन है निम्न मैंसे किसमें घर्षन हानिकारक है है तो घर्षन जो रहते हैं कई तो डिसाड़क होते हैं तो मशीनों जो चलती होती है तो वहां के लिए हानिकारक होता है क्योंकि मशीनों में अगर कोई घर्षन करेंगी गरम भी बहुत जल्दी होंगी जंज भी जाएंगी तो इसका अंसर हो जाएगा आप सड़क पर चलना है तो घर्षन नहीं होगा तो आप चलनी पाओगे वह एक तम चिकनी है तेल में लगा दो अच्छे से आपने पैर मेर में अच्छा से चिकना कोई पहले तो आप फेक जरुवत होती है बहानों के जलने लिए रोकने लिए जरूवत होती है इसलिए टाइरों में मैं तो तो उसके लिखनी पाएंगे तो कागच के द्वारा कलम के लिखना के लिए, लाबदाइक है। अगला कोशन है आप द्रब द्वारा लगाया गया दवाब तो द्रब द्वारा लगाया गया तो आप नदी है कोई है तो आप अंदर अंदर जाओगे न तो द्रब गहराई के साथ जो है वो दवाब बढ़ता जाएगा ठीक है तो इसका अंसर आजाएगा गहराई के साथ ब तो बोलते हैं कि इससे ज़्यादा अंदर लिए सकते सम्मरीनफ भलाष्चंग तूट जाएगा कुछ भी हो जाएगा तो वह अंदर जो है हुआ दबाब के काया लाँ देखाओक पानी के इंदर रहें स्कियां नीम्तम करता है तो घर्षण नीम्तम करता है तो यहां पर देखिए घर्षण जो है आपने देखा हो कि क्रेश्ट के बीच पहियों का उप्यों करके तो कोई पहिया है तो वो क्या है नीम्तम घर्षण करेगा ज्यादा नहीं करेगा अब मालो देखिए टायर को की चूगे त तो फ्रोर्व करते हुए तो वो गर्षन निम्तम लगेगा उसमें जूते के तलबे में कील है कील जमीन ड़ tu फित कियोगे करिellenर के उ jurisdiction हों पर पर यह यह काम चीज नहीं करें तो बीद जो पैय काफियों होता है तो इसका अंसर हो जाएगा यह option अगला question है नेत्र लेंस द्वारा रेटिना पर किस तरह का प्रतिविम निर्माण होता है तो इसमें फिजिक्स का भी कुछी जा जाती है तो दोनों में जो हो बताया जाता है इसके बारे में तो नेत्र जो रहता है ठीक है अब नेत्र मैं यहां पर पूचा क्या गया है कि तो सबसे पहले आपको यह बता होना चाहिए तो यहांप दे क felता है यह निमिनी में उर it लखता है इस है तो इनवर्ड मतलब होता है उल्टा डिमेंष्ण मतलब होता है हास्थ थे छोटा ठीक है तो चोटा बनता है और आंक का जो लेंस रहता है ठीक है ँई उत्तर लेंस होता है तो यह भी आपको पता है वह ठोफ्य है तो zela अपने आप में fi इमपोंप्डेर एक यहां से काफी पूछ ले जाते हैं नहीं न्युद्प्ते साथ स्कूचनि पूछ ले जाते हैं नेक्स से देखिए अब परिस्क्रत क्रूड प्रेट्रोलियम और जिस प्रकार का प्रिस्क्रत किया जाता है वह कहलाती है तो जो प्रवाजी आस्वन कहा जाता है तो इसकांसर हो जाएगा डी ऑप्षन अगला कोश्चन है बिजली संचालित करने वाले अधिकांस तरल इनके बिलियन है तो जो इलेक्ट्रिक कंड़क्ट होती है जो प्रवागरते हैं तो उसमें तरल चीज़ा होती है तो उसमें आमल छार और लबड ये तीनों ही जो है वो काम करते हैं तो इसकांसर हो जाएगा सी ऑप्शन अगला कोश्चन है यहां पर कि उस सुरच्छा यंत्र का नाम बताई है जो बिद्धुत प्रवाणों को छतिग्रत होने से रोकता है वास संभाव एक आग से बचाता है तो आपने देखा होगा कि घरों में आप जो है वो फ्यूज करते हो जैसे कि भेंकार एक भी लग सकती है भेंकार यह बायर माल जाए सकती है तो यह सबी जो है वो फ्यूज बचाता है फ्यूज जो है वो टेन और लेड का बना होता है टेन और लेड का बना होता है ठीक है तो यह आपको याद रखना है और इसका गलनांक जो रहता है वो निम्ण रहता है और प्र जो है हम घरों में यूज करते हैं तो पेरलल में लगा रहता है यह सीरीज में लगा रहता है याद रखना है आपको अगला क्टोशन है यहीं एक वस्तु का द्रबमान बढ़ता है तब घर्शन पर क्या प्रवा पड़ता है द्रबमान से गर्शित लड़ी होते हैं होता है क्योंकि ब्लड निकलता है और काफी कमजोरी होती है तो उस समय उन्हें क्या खाना चाहिए से भरबूर ऐसे बात की जाए यो जो इन हुए तो पाइलक हुए तो यह सब जो है सेवन करना चाहिए कैल्सियम के लिए देखिए आयरन अब देखिए ब्लड लॉस होगा तो ब्लड आयरन जो रहता है वो ब्लड में प्रिजन्ट रहता है तो इसलिए जो है वो आयरन की जरूरत होती है कैल्सियम की बात की जाए तो हड्डियों के लिए जरूरत होती है ठीक है तो केलसियम जो रहता है वो अंजीर हुआ संत्रा हुआ ठीक है टमाटर दूद हुआ तो इन सम्में प्रिजंट रहता है तो यह आपको जो हो खाना चाहिए उस समय और जो टाइम अगर आपसे पूछ लिया है कि टाइम पीरिट कितना होता है तो पांस से साथ दिन के क कुछा गया तो इस आपको पता हुगा कि क्लूरीन का क्लोरीन जो रहते हैं वह जो जो घृतियर रहते हैं इंफ सको खतम कर दीता है अब क्लोरीन का है नहीं तो आपको रहता है इक आताया अलवा फ्राचूर है कि तो आमला की जो मर्मिन ने देखा कि वह इसमें बटामींद। सी बहुत पाई जाती है और पाँने की ऐसकरवीध एसट का की बात की sure वह अनका राईशानिक नाम देदी तो शोई नीब हुगए लेमनसंत्रा to talk तो यह जो है वहुआ है कि कहां कहां से जन रखने के पुन होती है तो यहां पर ज्यादा बायू नमी और स्वाइब प्रेजान्ट कोई बहुत जल्दी जल्द्य संथ पानी बहां पानी और बहुत जल्दी बहुत करें पर चाहिए जर्टक पर आप उसे का बदिक लगा और जयंग लगोता प्रिवतन इख कि युद्य होते हैं मैं आपको करण दोसे कर सकते हैं तो यह पर्वत्टण होती है等वाने पर्वतन हो गया वह फिसे क्रोब्स ले लिए रए लगा परफ बना के दोत दो क्या है बहुत है नहीं है कि सबसका हो गया नहीं मोड़कन क्रोड़ें बहुत Hokens owns जोड़न delivered तो ये दोना चीज़ आपको clear हो गई और लोही में जंग लगने से जो है वह लोही का बढ़ जाता है तो ये भी याद रखना है लोही का बजन जो है जंग लगने से बढ़ जाता है चलिए अगला क्वेशन देखते हैं आपर देखिए क्या कहा गया है कि पानी का बेशंकरमण रोपने के लिए अधातु इस्तमाल होती है तो अभी मैंने जल्स बताया कि अधातु जो है वो क्लोरीन है इसका अंसर हो जाएगा क्लोरीन कम यूज करते हैं ब्रोमीन भी बाकी पानी के लिए जो वो यूज करते हैं जो वाटर फार्क होती है भी कंशलत होती में उपस्तित होती हैं तो आप सातरंग होती है कैसे Showупrator कैसे पता बढ़ता है तो प्रिजिम पहता है प्रिज की मादम से पढ़ता होता प्रिजम हैंँ तो यहां से आप कोई भी यहां से रंग निखले जाएंगे वारेड इंडिक ब्रीजु प्रेड दो रहता है उसका बहुत कम होता है तो जो हेड्ट लाइट होती है अबिसे ढूसे जो है राल क्रोलर का बना जाँ है क्योंकि दूर से ही देख लेता है इनसान और वॉयलीत क्या है उसका प्रिक्रीडम बहुत जल्दी हो जाता है ठीक है उसकी बेबलंद कम होती है दूर तक नहीं जा पाता है तो एक चीज़ आपको और कुशन बताता हूं कि जैसे की सूर्य है तो सूर्य जो है वो सुबह और साम के टाइम लाल क्यों दिखाए देता है क्योंकि देखिए यह इसकी दूरी कम हो जाती है तो हब दूरी जआधा है हैं यहां पर दिखिए दूरी जाधा है तो जाए कि जो बाकी के जो भॉइलेट होएन्धी डिकाण हो यह करणगा है ठीक है बचसा रेरे तो एक निए हमनोस। पात थीड़ीडों सो हो घृउँद तो इसलिए यहां प सफेद देने लगता है तो यह चीजें हैं आपको याद रखना है कि आकास का जो लाल अगर सब्सक्राइब कपेन की अगला कोशन है कि मानसून पवंथ तब चलती है जंप तो पबन जो है वह एक चीज़ याद रखना है कि जो पबन्ग रहती है भो हाई प्रेशर से लोग चलती है बात की जाए तो है प्रेशर प्रेशर रहता है जहां पर ठंडा इससाँ है जो सुआ बात की जाए तो सरद हों में जो प्रेशर रहेगा ये बessen गर्में पर जह उंख की हखवज़ीं हिट है यह से आपने देखा हो अगाainen मेलेat सो जो है भी डिट जो है वह तत्रीस चीज़ चलने लगते हैं है तो क्या है यानि घरमी जुह फावन сил तरीके से अ करी में महशाघर की और गर्मी में को olan महशाघर से भूमी की और तो इसका अंसर हो जाएगा तो मासागर से जो है भूमी की वो चलेंगी क्योंकि मासागर जो है ठंडा रहेगा अब गर्मी का टाइम है तो भूमी गर्म रहेगी तो इसलिए जो इस तरफ चलेंगी याद रखना है अगला कुशन है यहाँ पर केक माचिस की तीली को ग्लास पाउडर और बहुत छोटी थोड आ रहे यहां बिखा रहे हो यहां पर फौरण फूरस लगा रहता है तो जैसे अब घ् Genius को जाता है यहाँ पर बिंड़ क्लीनर में नहीं चलें उनिया तो खिए खथा शी मोटा आमोंिया धिया हुआ है कि अगर आपको है है कि अगला कुछन यांपर देखे कि पानी तो पानि दवाब रहतने के कईड़ पटल पर महसूस होता है इस तब करण क्या है तो आपने देखा होगे आप स्वेंपूल में तैल रहे हो आप अंदर जाओगे ना तो आपके कान जो रहेंगे ना ठीक है तो वह ऐसा लगए कि यहाँ पर बहुत दवाब महसूस हो रहा है दवाब मह पासर हो जाएगा अगला कुशन है उस जीप को पेंचानिये जो अपनी तुचा से सुचन लेता है तो ऑप्शन देखिए यहां पर केचुवा है मत्स कुट्था बिल्यी तो बहुत ही आसान है जो रहता है वो अर्थवों जिसे हम बोलते हैं तो वह क्या है तुचा से सांस र किसका ओदर आए तो एक सटह गेंद होती है तो क्या वब लड़कती हुई जाती है ठीक है टुकि रूलिंग फ्रेक्षन जाता है उसका अंसर होते हैं यहार कोशन है अगरा नहीं देख सकता है बहुत दूरकी को देख सकता है इस तरह का व्यक्ति किस से पीड़ेत होता है यानि दूर की पस्तू तो देख रहा है लेकिन पास की उसे देखाएं नहीं दे रही है तो ऐसी कंडिशन में जो है उसे हाइपर मैट्रोपिया हो जाता है यानि दीद ग्रिदस्टी डोस हो जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा पी जन combat में बोली की रहता है माई बोल सकते हैं हम जैसे द्रस्ती दथी हो रहता है निकट Size यह जयोड़ है यह जो दूर की नहीं देखाएं यूज करते हैं करतें तो दोने ही चीज़ हाद रखना है ओर एक चीजा रखना जैसे कि night blandness हो जाती है जैसे रताओंदी हो जाती है तो रताओंदी वो क्यों हो जाती है हमारे आक में जो हमारे लुक्त वो दों होते हैं और चल्नल उते हैं तो जो तो चाह़ती है ना तो यूश्मल्ण की एजिनके तो उनकी शलेंड़ inaugural और हो जाती है यानि कलर में फर्ख नहीं कर पाते हैं तो आपने आप रहता है क्यूंकि उसका जो है वह उदकर रहते हैं वह बहुत ही इस्वान होते हैं कि चलिए अग्ला कोशन देखते हैं नेक्स है यहां पर खीट बख्ची पौदा पेचान है कीट बख्ची पौदा जो रहती है वह कीटब को खा लेती हैं अपने कई बार देखा हो गया आपने एफ टीवें में देखा हो या कहीं भी आप कीट भक्ची जो रहते हैं वह कुछ आप इसमें उंगली दोगे न यहां पर उंगली दोगे न एक तुम से बंद हो जाएंगे दोनों तरफ से तो वह कीट वक्षी होते हैं जो कीटों को काते हैं तो उनको पिचर ब्लांट होलते हैं तो इसका अंसर हो जाएगा यह ऑप्षन कक्टस और अमर बेल जो है यह दोने प्रक्रियार करता है एक तौर राता है तो तो यह कुश्यन भी पूछा जाता है तो याद रखना या को दौबर प्लांस के नतरगत प्रक्रिया के क्या होता प्रकाश산 नहीं पर प्रक्रीया के दौरान करूं कि यह यह पीड़ है ठीक है अब सूरज यहां पर है यहां पर पत्तियां है तो यहां से आजाएगा पानी यहां से आजाएगा चोड़ते हैं तो यह सब सब्सक्राइब है कर में होती है यह कौन से ट्रियां होती है यह र्मूस वह सब्क्रिटक्री नहीं होता है पूट्री ग्लांड जो रहता है वो इंडोक्राइन ग्लांड होता है ठीक है इंडोक्राइन ग्लांड रहता है आपको याद रखना है इंडोक्राइन ग्लांड रहता है जिसे हम मास्टर गंती भी बोलते हैं प्यूज गंती को पर मास्टर गंती क्यों बोलते हैं क्योंकि ये भी इंड़ोक्राइन फंग टोल खेक लग मुझाम कडिंग जो निकल हूता तो पैप के थरूद प्युक्राइंड निकाल जाता हैнок लेकिन इंड़ोक्रायांड ग्लांड रहते हैं उसमें फार यह पे भाकरण हमारे आंक aplaudy पायता है और एक होता है पैंक्रियांजेस क्या होता है पेंग्र्याज्य ग्लांड होता है जो रेडिस करता है अगला कुश्षन यहाँ नमक के गोल में शकारात्मक आविश्थ कड़ों कहा जाता है तो तो बहुत यहां साथ है अगला कुछन है जब एक पदार्थ गरम हो जाता है तब तो पदार्थ कोई भी चीज़ा गरम हो जाएगी तो इसके कड़ों में जो हो उसके पारे का परियोग की जाते है तो उससमा एची सुचालक होती है ख़िक है तो इसलिए तैम्प्रेशन तो उसमें क्या है जो है आपका टेंपरिचर पड़ा पड़े जाएगा कि तरल अवस्ता में रहती है तो जो पारा रहती है तो याद रखना है और जो अधातु जो रहती है तो इसके बारे में आपको पता चुका हूँ ब्रोमीन जो रहती है तो यह थे पचास कुशन आज के इस वीडियो में आई होप आपको बहुत ही सांधर वीडियो लगा हुगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कीचेगा और अपने फ्रेंड के साथ जरूर कीजएगा इसका नेक्स पार्ट और आएगा तो जल्दी ही भी हम नेक्स पार्ट जो है वो जल्दी लाने की पुछिस करेंगे और जो भी साथ ही नए है चैनल को सब्सक्राइब कर ले हैं और बेल आइकट्स करें जिसके माद नेकिन अगर जाएगा और आगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछेगा और यह वीडियो कम से कम आपको दो बार तो देख नहीं है इससे आपके बहुत सारे चीजे जो है वो कम जो है वो किलियर होंगी अगर आपको एक बार में सारी चीजे कपर हो जात तो मिलते हैंगे वीडियो मेंchts थैंक्स फौर वाचिंग डा वीडियो हवे नाइस्टे